हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे सर्च के बारे में, ठीक है। देखिए, by using this option we can search any file, folder, audio, video, images etc। यानी इस ऑप्शन के द्वारा हम सर्च कर सकते हैं किसी भी फाइल, फोल्डर, ऑडियो, वीडियो या इमेज हो, इन सबको हम सर्च कर सकते हैं यानी खोज सकते हैं, ठीक है। The shortcut key of search is F three. जो सर्च का शॉर्टकट की है वो एफ थ्री है, ठीक है। देखिए यहाँ पे हम कुछ एक्सटेंशन लिखे हैं जो बहुत ही इम्पोर्टेंट है, आपको सर्च करने में ये काम आएगा, ठीक है। डॉट टी एक्स टी ये नोटपैड का एक्सटेंशन नेम है। Dot D O C X ये एम एस वर्ड का एक्सटेंशन नेम है। Dot X L S X ये जो है एक्सेल का एक्सटेंशन नेम है, ठीक है। आगे देखिए dot J P G, dot J P E G, dot G I F, dot P N G ये extension name of image file यानी इमेज का ये एक्सटेंशन नेम है, ठीक है। Dot M P three, dot wave ये extension name of audio file यानी ऑडियो का ये एक्सटेंशन नेम है। Dot M P four, dot three G P, dot A V I ये extension name of video file यानी वीडियो का ये एक्सटेंशन नेम है, ठीक है। इसका मैं यूज करना भी बताऊंगा, पहले इसको अच्छे से समझ लीजिए, ठीक है। तो चलिए दोस्तों हम इसका प्रैक्टिकल करके आपको दिखा देते हैं, ठीक है। सबसे पहले आपको क्या करना है, कीबोर्ड से एफ थ्री प्रेस कर देना है, ठीक है। देखिए यहाँ पे सर्च का ऑप्शन आ गया, यहाँ पे आप सर्च कर सकते हैं किसी भी फाइल, फोल्डर, ऑडियो, वीडियो कुछ भी आप सर्च कर सकते हैं। जैसे हम सर्च करके दिखा देते हैं, हम लिखते हैं यहाँ पे डॉट टी एक्स टी, ठीक है। तो जितना भी नोटपैड का फाइल होगा वो सब आ जाएगा। देखिए यहाँ पे लिखने के बाद आप ध्यान देंगे, यहाँ पे कंप्यूटर पे क्लिक करना है तो कंप्यूटर में सर्च होगा। देखिए अब आने लगा। तो यहाँ पे जितना भी आपके कंप्यूटर में नोटपैड का केवल फाइल होगा वो सब आ जाएगा, ठीक है, क्योंकि हमने टाइप कर दिया है डॉट टी एक्स टी। देखिए टाइप करने के बाद यहाँ सर्च होने लगा और ये जो ग्रीन जो लाइन जा रहा है ये पूरा यहाँ तक जाएगा तो पूरा सर्च हो जाएगा, ठीक है। तो अभी ये सर्च हो रहा है। तो इस तरीके से आप सर्च करके किसी भी फाइल को यहाँ से ओपन कर सकते हैं इजीली, उसका लोकेशन भी आप पता कर सकते हैं। हमें देखना हो कि ये माई फाइल किस लोकेशन पे है, ठीक है। तो राइट क्लिक करेंगे और प्रॉपर्टीज पे क्लिक कर देंगे और आप यहाँ पे देख सकते हैं कि ये type of file dot T X T है यानी नोटपैड का फाइल है और इसका लोकेशन जो है डी ड्राइव के अंदर न्यू फोल्डर है और न्यू फोल्डर के अंदर एक अंकु नाम का फोल्डर है, उसके अंदर जो है ये माई फाइल है। इस तरीके से आप किसी भी फाइल, फोल्डर, सॉन्ग्स, मूवी या फोटो का लोकेशन पता कर सकते हैं, ठीक है।
अब हम इसको क्लोज कर देते हैं। आप कंप्यूटर ओपन करेंगे। कंप्यूटर ओपन करने के बाद आपको सर्च का एक बॉक्स दिखेगा और यहाँ पे एक आइकन सर्च का दिखेगा, इस पे क्लिक करना है, ठीक है। तो यहाँ पे जो भी सर्च करना चाहते हैं वो सर्च कर सकते हैं। जैसे हम dot D O C X type करते हैं तो आपके कंप्यूटर में जितना भी वर्ड का फाइल होगा वो सब आ जाएगा, ठीक है। देखिए dot D O C X केवल टाइप किए हैं, यानी एक्सटेंशन उसका टाइप किए हैं तो सब आ जाएगा। लेकिन हम चाहते हैं कि अभिषेक नाम से हम एक फाइल बनाए हैं वही आए केवल, दूसरा वर्ड का फाइल नहीं आए। तो आपको सिंपली यहाँ पे आपको क्या करना है, इसको हटा देना है और यहाँ पे टाइप करना है अभिषेक, ठीक है। अभिषेक टाइप करने के बाद यहाँ पे dot D O C X type कर देंगे तो अब जो है वर्ड में जो अभिषेक नाम का फाइल है केवल वही आएगा, दूसरा फाइल नहीं आएगा, ठीक है। देखते हैं ये सर्च हो रहा है, आप देख सकते हैं यहाँ सर्च हो रहा है, ये पूरा यहाँ तक होगा। देखिए यहाँ पे आ गया अभिषेक नाम से ये भी फाइल है, अभिषेक नाम से ये भी फाइल है, ठीक है। तो केवल वर्ड का फाइल ही आ रहा है और वो भी अभिषेक नाम से। यहाँ पे मान के चलिए आप टाइप कर रहे हैं dot X L S X, तो आपके कंप्यूटर में जितना भी एक्सेल का फाइल होगा केवल वही आएगा, जितना भी एक्सेल का फाइल होगा वो सब आ जाएगा, ठीक है। तो आप यहाँ से जो फाइल ओपन करना है उसको ओपन कर सकते हैं। मान के चलिए कि हमें केवल एडिशन वाले फाइल को ही देखना था तो क्या करेंगे, आपको क्या करना है, एडिशन टाइप कर देना है और इसके बाद dot X L S X type कर देना है। तो केवल एडिशन नाम से जो एक्सेल का फाइल होगा वही आएगा, दूसरा फाइल नहीं आएगा। तो चलिए देखते हैं, देखिए यहाँ पे आ गया एडिशन नाम से, दूसरा फाइल नहीं ना आ रहा है। तो इस तरीके से आप समझ सकते हैं। उसी तरीके से आप सर्च कर सकते हैं। जैसे डॉट जे पी जी आप टाइप करेंगे तो आपके कंप्यूटर में जितना भी फ़ोटो होगा जे पी जी में वो सारा फ़ोटो आ जाएगा, ठीक है। ये सर्च होगा पूरा, ये ग्रीन कलर का जो दिख रहा है ये पूरा यहाँ तक आएगा, ठीक है। उसी तरीके से आप यहाँ पे dot M P three search कर सकते हैं, dot M P four search कर सकते हैं वीडियो के लिए, या कोई भी नाम यहाँ टाइप करेंगे उससे रिलेटेड अगर कोई डॉक्यूमेंट हो, फाइल हो या फोल्डर हो, वो सब आप देख सकते हैं, ठीक है। एक चीज़ बहुत ध्यान से समझिएगा, जैसे कि मान के चलिए कि हमें कोई भी एक्सटेंशन नहीं देना है और बिना एक्सटेंशन का जैसे हम टाइप कर देते हैं कि अभिषेक, अभिषेक नाम से जो भी कुछ है वो सब आ जाए, तो केवल आपको नाम टाइप कर देना है, ठीक है। अब आप देख सकते हैं कि अभिषेक नाम से जो है एम पी थ्री सॉन्ग है, ये पी डी एफ फाइल है, ये वर्ड का फाइल है, सब चीज़ आ रहा है, ठीक है। अभिषेक नाम से जो कुछ भी है वो सभी चीज़ें आपको यहाँ आ रहा है, ठीक है। आप यहीं से उस फाइल को या फ़ोटो को ओपन कर सकते हैं, ठीक है, या उसका लोकेशन भी पता कर सकते हैं। दोस्तों जितना भी हम एक्सटेंशन बताए हैं उसको आप बारी-बारी से यहाँ सर्च करके देख सकते हैं, ठीक है। दोस्तों वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दें और चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और साथ में इस बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि कोई भी वीडियो आपसे मिस न हो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।